नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Santosh Sab Kuchh पर। आज हम आपको बताएंगे mata rani ke nav roopon के बारे में। इस बार शारदीय navratri 26 सितंबर से शुरू हो रहा है। हिंदू धर्म में navratri का एक विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि स्वर्गलोक से mata rani 9 दिनों के लिए पृथ्वी पर आती हैं अपने भक्तों को आशीर्वाद देने के लिए। mata rani का प्रथम रूप है maa shailputri. mata rani का द्वितीय रूप है maa bramcharini. mata rani का तीसरा स्वरूप है chandraghanta, maa chandraghanta, जिसकी आराधना navratri के तीसरे दिन की जाती है। माँ के पूजन अर्चन मात्र से ही भक्तों के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। navratri के चौथे दिन maa kushmanda का हम लोग पूजन करते हैं, जिन्हें हम माता का चौथा स्वरूप कहते हैं। पांचवें दिन ma skandmata का पूजन अर्चन navratri के दिन किया जाता है। आराधना मोक्ष के द्वार को खोलती है। रानी का छठा रूप maa katyayani के रूप में जाना जाता है। maa katyayani के दर्शन मात्र से ही आपके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। mata rani का सातवां स्वरूप maa kalratri के रूप में है। navratri के सप्तमी के दिन maa kalratri की आराधना की जाती है। maa kalratri के पूजा अर्चना से आपके सभी पापों का नाश हो जाता है और आप में तेज बढ़ता है। mata rani का आठवां स्वरूप maa maha gouri का है। maa maha gouri की पूजा अष्टमी के दिन की जाती है। अष्टमी के दिन सारा संसार इनकी पूजा करता है। इनके पूजन अर्चन मात्र से ही आपके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। देवी का नौवां रूप maa sidhidatri के रूप में है। navratri के नवमी के दिन maa sidhidatri की पूजा की जाती है। माँ के पूजन अर्चन से आपके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं, सारे पापों से मुक्ति मिल जाती है और आपको धन संपदा और वैभव की प्राप्ति होती है। mata rani अपने सभी भक्तों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। बोलो अम्बे मात की जय। उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। mata rani के आशीर्वाद से मैंने पूरा प्रयास किया है mata rani ke nav roopon के बारे में जानकारी देने के लिए। मित्रों, कमेंट्स बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें और यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं, जिससे आपको समय-समय पर इसके नोटिफिकेशन मिलते रहे और आपको नई-नई जानकारियों से मैं अवगत कराता रहूं। तो चलिए दोस्तों, चलता हूं और जल्द ही मिलता हूं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।